किसी भी पैरेंट के लिए यह एक चिंता की बात होती है कि पीढ़ी दर पीढ़ी चलने वाली बीमारी का सिकार उसके बच्चे भी हो सकते हैं आजकल डाइबर्टीज, मोटापा, हाई ब्लेड प्रेसर और थाराइड जैसी बीमारिया आम हो गई है ऐसे में जब आप इनका इलाज कराने के लिए डाक्टर के पास जाएंगे तो एक सवाल डाक्टर आप से जरूर पूछते हैं कि क्या आपके पैरेंट्स या किसी और संबंधी को भी ऐसी कोई बीमारी हुई थी बुरे जीन्स की वज़ा से होने वाले बीमारियां और उनके इलाज के बारे में आज हम करेंगे इस वीडियो में बात और आज के इस वीडियो से आप जानेंगे जनेटिक बीमारियां क्या हैं कैसे होती हैं ये बीमारियां और कैसे लणे जनेटिक बीमारियों से जैसे प् उस समय पहले ही एक खबर काफी चर्चा में थी कि हॉलिवूड अफिनेत्री एंजलीना जोली इस्तन कैंसर से बचने के लिए डबल मस्टेक टॉमी करवा कर अपने दोनों ब्रेस्ट हटवा चुकी हैं। यही नहीं उन्होंने कैंसर के खत्रे को देखते हुए अपना गर्भासय और फिलोपियन ट्यूब भी निकलवा दिया। इसलिए उनमें BRCA1 जीन, नानी और मा के जरिये आने का खत्रा था। इसलिए वह समय समय पर अपनी जाच कराती रही। इंडिया में इतना बड़ा स्टिप उठाने की बात अभी सामने नहीं आई है। पर इसकी तैयारी साथ में की जा सकती है। हम सजग रह सकते हैं। और आईए अब जानते हैं क्रोमोजोम्स का गणित क्या है। दरसल हमारा सरीर अर्बो सेल से मिलकर बना है। हर सेल में 46 यारे 23 जोड़े क्रोमोजोम्स होते हैं। जब इस पर्म या ओबम में सिर्फ 23 क्रोमोजोम होते हैं। तो दोनों के मिलने से जो एंबरियो बनती है उसमें 46 क्रोमोजोम हो जाते हैं। ये क्रोमोजोम DNA, RNA और प्रोटीन से बने होते हैं। क्रोमोजोम का मतलब गुन सूत्र यानि सरीर के गुन और गुन को आगे पेढ़ी में पहुँचाने वाला। अमूमन सरीर के DNA या RNA में कई जीन्स मिले होते हैं। यानि एक क्रोमोजोम पर कई जीन्स हो सकते हैं। इन में से कुछ जीन एक्टिव होते हैं और कुछ का कोई खास काम नहीं होता। सीधे सब्दों में कहें तो ये क्रोमोजोम्स ही हैं जो अलग-अलग केरेक्टर्स को प प्रेडिटरी डिजीज कहते हैं और आएए अब बात करते हैं जनेटिक बिमारिया क्या है हमारे सरीर में लगभग 25,000 से ज़्यादा जीन पाय जाते हैं जीन में कई बार ऐसी बिमारिया पाइज आती हैं जो वाता वरर या जीन में किसी तरह की गर्वड़ी से होती हैं एक बार में धेर सारा खाना खा जाते हैं ऐसा genetic वीमारी की वज़ा से होता है लेकिन यह वीमारी hereditary नहीं है कई बार ऐसा भी सुनने को मिला है कि किसी बच्चे को आसू की जगा खून निकला ऐसी वीमारियां genetic होती है लेकिन अन्वानसिक नहीं होती यानि पीढ़ी दरपीढ़ी नहीं चलती कुछ बिमारियां जैसे थैलेसीमिया, हीमोफीलिया, डायबर्टीज, हाई कोलेस्टरॉल, हार्ट डिजीज, अन्वांसिक बिमारिया हो सकती है और इनका रोक थाम बहुत जरूरी है सारे कैंसर अन्वांसिक नहीं होते और आएंगे अब बात करते हैं कि ये बिमारियां आखिर होती कैसे है यदि कोई बिमारी माता और पिता के दोनों के परिवार में चलिया रही है तो उस परिवार के बच्चों को यह बिमारी होने का खतरा 100% तक होता है इरान, इराक, सौधी अरब, सहित उन कम्यूनिटीज में जहां परिवार में ही बिवाह करने का प्रचलन है वहां अनुवांसिक बिमारियों के ज़्यादा चांसे होते हैं भारत में मुसल्मानों, गुजरातों, सिंधियों और लोहारी में एक ही परिवार में साधी करने का प्रचलन है और इसी वज़े से अनुवांसिक बिमारिया इन में ज़्यादा होती है हमारे देश में इस तरह का चलन बहुत कम है कि साधी से पहले लड़का या लड़की के परिवार की हिल्थ स्टेटर्स जानने की कोसिस की जाए ऐसा करना आगे के लिए फायदे मंद हो सकता है यह सिस्टम अभी हमारे देश में ज़्यादा चलन में नहीं है पर यूरोप अमेरिका में इस तरह की बात आम है जब साधी करें तो परिवार में बिमारियों की जाच परताल करें ऐसा मुम्किन नहीं है कि किसी परिवार में कोई बिमार ही नहीं हुआ है पचास के बाद diabetes और high BP जैसी बिमारियां आज का लाम है इसलिए इस आधार पर रिस्ता नहीं करना चाहिए कि सही निर्णे नहीं होगा पर किसी परिवार में अगर कम उम्र में कैंसर जैसी खतरनाग बिमारियों की वज़ा से मौत का इतिहास रहा है तो साधी करने का फैसला लेने से पहले एक बार जरूर सोचें और आईए अब बात करते हैं कि कैसे लड़े जनेटिक बिमारियों से जनेटिक बिमारियां होने के बाद उनसे निपटना मुस्किल है लेकिन बच्चे पैदा होने के पहले ऐसे उपाय किये जा सकते हैं कि उनमें कुछ जनेटिक बिमारियां ट्रांसफर ही न होने पाए ऐसे में IVF जैसी तकनीक की मदद लिए जा सकती है कभी कभी देखा गया है कि कोई महिला naturally conceived नहीं कर पा रही है तो ऐसे में in vitro fertilization तक्नीक का सहारा लेती है इस तक्नीक के द्वारा भारत में diabetes, cancer, high blood pressure जैसे बिमारियों को embryo stage में ठीक करना मुम्किन नहीं है दूसरी बिमारियां जैसे thalassemia, barbar abortion, cystic fibrosis, down syndrome, hemophilia और mongolism आदिसे बचा जा सकता है IVF के द्वारा कई embryo तयार किये जाते हैं ऐसे में यह मुम्किन है कि बायोपसी या दूसरे तरीकों से embryo की जाच करके ठीक हो सकने वाली बिमारियों के बारे में पता कर लिया जाए ऐसे में बुरे जीन्स के असर से होने वाले embryo की जगे healthy embryo implant किया जा सकता है और आईए अब बात करते हैं कि गर्भावस्था के दारान क्या रखे सावधानी बच्चे की planning से पहले डॉक्टर को परिवार में बिमारियों के इतिहास के बारे में बताएं गर्भधारन के लगभग दो महीने पहले ही डॉक्टर की सलाह ले आने वाले बच्चे को परिवारी बिमारियों से बचाने के लिए कई तरह की दमाएं और फॉलिक एसिड के साथ कई जाज कराई जाती है गर्भधारन के बाद महीलाओं को दो महीने तक खास दमाएं और टेस्ट जारी रखा जाता है गर्भधारन के बाद भी इस्पेसिलिस डॉक्टर की सलाह लेनी चाहिए पूरे इलाज में महज 15 से 20,000 का खर्च आता है यदि किसी पूरुस के परिवार में गंभीर बिमारियों का इस्तिहास रहा हो तो इस्पर्म बैंक से ऐसे खास तरह के healthy sperm की मांगवा कर सकते हैं जिससे परिवार में बिमारियों का पीढ़ी दरपीर ही ट्रांसफर रुख जाए तो आज का यह वीडियो यहीं पर होता है समाप और वीडियो के दूसरे भाग से आप जान पाएंगे कि कब कराये जान जीन्स कितने होते हैं, कैंसर का जीन्स कनेक्शन क्या है, जनेटिक डिजीज कितने तरीके की होती है और क्या आयरवेद, निचुरोपैथी और योग भी ह मददगार, तो आज के इस वीडियो में बस यहीं तक, तो हमें उम्मीद है कि हमारी यह जानकारी आपको स्वस्त बनाये रखने में मददगार साबित होगी, इस बिसे से संबंधित आपकी प्रतकिरियाओं का इंतजार रहेगा, और अगर आपको यह वीडियो अच्छा ल